Class 12 biology का आज इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन है louis Pasteur ka prayog. एक louis Pasteur ka prayog का मैंने दो साल पहले वीडियो बनाया था, वो इतना अच्छा नहीं है जो आज का वीडियो होने वाला है, तो वो काफ़ी ज़्यादा हिट हुआ, 2.3 के व्यूज़ आए। और अगर आज आप गूगल पे सर्च करते हैं कि louis Pasteur ka prayog, तो पहले नंबर पे मेरा वीडियो आ जाता है। तो देखिए louis Pasteur का जो प्रयोग है आज बताऊंगा, तो थोड़ा सा देखिए class 12 का जो इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन है ये, ठीक है, पूछ लिया जाता है कि louis Pasteur का prayog क्या है, है ना, स्वान नेक गर्दन, मतलब स्वान लाइक गर्दन के प्रयोग क्या है। तो थोड़ा सा louis Pasteur के बारे में जान लेते हैं। देखिए louis Pasteur ने, louis Pasteur के बारे में, मतलब louis Pasteur यार एक मतलब क्रिएटिव माइंड के इंसान थे। इन्होंने रेबीज का टीका खोज, खोजा। जब कुत्ते काट लेते रेबीज हो जाता, उसका टीका louis Pasteur ने खोजा। फिर एंथ्रेक्स का टीका भी louis Pasteur ने खोजा। इसके बाद चूहों में हैजा हो जाता था। फ्रांस के एक क्षेत्र था, वहां पे मतलब जैसे कोविड फैल रहा है हर जगह, इसी तरह फ्रांस में एक टाइम था कि जो चूहों वो था, हैजा था, वो चूजों में फैल जाता था, मुर्गियों के चूजों में। तो इससे क्या होता था कि चूजे मर जाती थी, ठीक है, बहुत ढेर सारी मात्रा में चूजे मर जाया करती थी। तो इसके लिए उन्होंने चूजे का वो कर दिया। इसके बाद दूध को पाश्चुरीकरण करने का किया, ठीक है। अगर आप लोग चाहते हैं कि louis Pasteur के बारे में, ए, कुछ जानकारी आप लोगों को चाहिए तो आप लोग नीचे कमेंट करिए, उस पर एक एक्सपेंसिव सा वीडियो, अलग सा वीडियो बनेगा, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में बच्चों हम लोग बात करेंगे जीवात जीवोत्पत्ति, मतलब जो louis Pasteur, जो louis Pasteur जी थे, उन्होंने जो अपना प्रयोग किया वो प्रयोग था जीवात जीवोत्पत्ति, मतलब जीवों से जीवों की उत्पत्ति हुई है। louis Pasteur ने ये बोला, पहले लोग बोलते थे जीवों की उत्पत्ति, जीवन की उत्पत्ति ऐसे हुई है, वैसे हुई है, इस तरह हो गई है, उस तरह हो गई, लेकिन louis Pasteur ने इसी पर एक प्रयोग सिद्ध किया और वो प्रयोग क्या था, जीवात जीवोत्पत्ति। और उस प्रयोग को आज हम louis Pasteur का prayog के नाम से जानते हैं। louis Pasteur ने सबसे पहले क्या किया, देखिएगा थ्योरी भी आप लोग समझते चलिए क्योंकि थ्योरी आपको लिखनी होती है, ठीक है। देखिए सबसे पहले उन्होंने एक फ्लास्क लिया, फ्लास्क में क्या किया, ईस्ट को डाला और शर्करा को डाला, ईस्ट और शर्करा को आपस में मिक्स कर दिया। क्या कर दिया समझिएगा, एक बड़ा सा फ्लास्क लिया, एक बड़ा सा फ्लास्क लिया, उसमें ईस्ट और शर्करा को आपस में डाल करके मिक्स कर दिया, ठीक है। मिक्स करने के बाद उसको गर्म कर दिया, उसको हीट दे दिया या टेम्परेचर दे दिया, गर्म कर दिया। और गर्म किस लिए किया, ताकि जो इसमें जो बैक्टीरिया है, जीवाणु है छोटे छोटे, वो सब मर जाएं। अब ये बिल्कुल मतलब गर्म हो गए, बिल्कुल अच्छा हो गया। फिर उन्होंने दो और फ्लास्क लिए, क्या लिए बच्चों, दो और फ्लास्क लिए। दो और फ्लास्क में उनको इसको डाल दिया गया, जो इन्होंने ईस्ट और शर्करा को गर्म किया था इसी को डाल दिया। तो एक फ्लास्क की गर्दन, एक फ्लास्क की गर्दन को यस आकार के, यस आकार में ढाल दिया और एक की गर्दन तोड़ दिया। अब यहां पे देखने को क्या मिलता है कि जो एस आकार वाली गर्दन थी, इस आकार वाली गर्दन में जो जीवों की उत्पत्ति है, इसमें जो बैक्टीरिया है नहीं पनपे। मतलब ये जो जल था, ये जो शर्करा, ईस्ट और शर्करा जो आपस में मिली हुई थी, ये उसी तरह बिल्कुल फ्रेश रखी हुई थी, इसमें कोई भी बैक्टीरिया, कोई भी कीटाणु, कोई भी वायरस नहीं फैला। और जो खुली गर्दन वाली थी, खुली गर्दन वाली में बैक्टीरिया छोटे-छोटे हो गए। तो इससे इन्होंने सिद्ध कर दिया। अब देखो, अब इससे कैसे सिद्ध किया कि देखो ये स्वान नेक गर्दन है, है ना। क्या हुआ सर, ओके, अच्छा ठीक है, ठीक है, कोई बात नहीं। देखो ये स्वान्य गर्दन है, स्वान्य गर्दन में हवा तो आ जाती थी, हवा तो अंदर हवा के पार्टिकल चले जाते थे, लेकिन जो बैक्टीरिया रहते थे ना फंस जाते थे, यहाँ फंस जाते थे, यहाँ फंस जाते थे, यहीं पे सब बैक्टीरिया रह जाते थे, यहाँ नहीं जाते थे। छोटे छोटे बैक्टीरिया जीव जंतु जो जीव थे वो यहीं पे रह जाते थे। इसके बाद जो सेकेंड वाला था ये तो पूरा खुला था, पूरा ओपन था, और जब ये चीज़ ओपन था तो इसके बाद क्या होता था, जब यहाँ पे हवा के साथ जो छोटे छोटे जीवाणु थे वो भी यहाँ पे आ जाते थे, वो भी यहाँ पे आके बैठ जाते थे। इसकी वजह से जो बी नंबर है, मतलब कि जो दूसरे वाला वो है फ्लाक्स है, उसमें हमको जीवाणुओं जीवाणु देखने को मिले, लेकिन ए नंबर वाले, बी नंबर वाले, ए नंबर वाले फ्लक्स पे जीवाणु नहीं देखने को मिले। इसी तरह louis Pasteur ने सिद्ध कर दिया कि जीवा जीवों की जो उत्पत्ति होती है जीवों से ही होती है, मतलब जीवों की उत्पत्ति जीवों से होती है। अगर आप कह दे कोई लकड़ी है, है ना, लकड़ी से कह दे कोई मनुष्य का निर्माण हो जाए, लकड़ी लकड़ी रखी है, अगर आप लोग कह दे कि इससे कोई चींटा बन जाए, है ना, इससे कोई मच्छर बन जाए, इससे कोई ये बन जाए, वो बन जाए, ऐसा नहीं होता। जीवों की उत्पत्ति जीवों से हुई है। मतलब louis Pasteur इन्होंने, अब तो खैर ये नहीं है, है ना, फोटो देख के काम चलाना पड़ेगा आप लोगों को। louis Pasteur ने यही सिद्ध किया कि जो जीवों की उत्पत्ति होती है ना वो जीवों से होती है, ठीक है। तो यही मेन इनका मोटो था, ए, मतलब ये प्रयोग करने का। ये प्रयोग में आप लिख सकते हैं कि इसमें ईस्ट लिया जाता है और शर्करा को लिया जाता है, गर्म कर लिया जाता है, फिर उसको दो फ्लास्क में रख दिया जाता है। एक फ्लास्क को एक फ्लास्क को यस आकार की गर्दन में वो मतलब खींच के वो कर दिया जाता है ताकि इसमें बैक्टीरिया ना आ पाए, और दूसरे फ्लास्क को खुला छोड़ दिया जाता है। खुला इसलिए छोड़ा जाता है ताकि उसमें बैक्टीरिया आ जाए, और देखा जाता है कि जब जिसकी गर्दन लंबी थी उसमें बैक्टीरिया नहीं है, मतलब इसमें नो बैक्टीरिया, और जिसकी गर्दन कटी हुई थी उसमें बहुत ढेर सारे बैक्टीरिया आ चुके हैं। यही था louis Pasteur ka prayog. तो देखिए louis Pasteur ka prayog तो आप, आप, आप लोगों ने देख लिया। तो होने वाला जो अगला वीडियो है ये किस पर होना चाहिए, ठीक है, ये आप लोग बता दो। और हाँ देखो, ऐसे ही वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और हाँ नीचे कमेंट करके।